The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the Live TV. Israel और गजा की जंग एक बार फिर से शुरू हो गई है। हमास के लड़ाके इजरायली सेना को मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं, लेकिन अब हमास का साथ देने के लिए एक बार फिर से उनके पुराने सहयोगी जंग में कूद पड़े हैं। यमन ने भी इजराइल पर बड़ा हमला किया है। दरअसल इजराइल के एक जहाज को यमन के मिसाइल के द्वारा टारगेट किया गया और यमन के हूती विद्रोहियों ने उस पूरे जहाज को लाल सागर में ही स्वाहा कर दिया है। आप अपने स्क्रीन पर यह विजुअल देख लीजिए, इसमें आप देखेंगे कि कैसे लाल सागर में आग के लपटे और काले धुएं के गुबार देखे जा रहे हैं। दरअसल यह जहाज जो है इजराइल का बताया जा रहा है और इसी को यमन ने टारगेट किया है। पूरी रिपोर्ट अभी हम डिटेल में आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपके सामने एक बात रखना चाहते हैं। दरअसल जब हम वीडियोज पे कमेंट्स देख रहे थे तो कई हमारे दर्शकों का यह कहना है कि Live Tv फर्जी खबरें दिखाता है। ऐसी बात नहीं है। हम जो भी खबरें आप तक रखते हैं वो बेहतरीन तरीके से रिसर्च किए हुए, ढूंढे हुए और उन तमाम जो इंफॉर्मेशन साइट्स हैं या फिर ट्विटर हैंडल्स हैं उन जगहों से इकट्ठा करते हैं। उसे दो तीन जगहों पर मिलान करने के बाद फिर उसके डेवलपमेंट को लेकर जो इससे संबंधित वेबसाइट वहां से निकालने के बाद ही खबरें आप तक पहुंचाते हैं। विडंबना यह है कि जो सोशल मीडिया है या फिर जो कुछ वेबसाइट्स हैं जिस पर पश्चिमी देशों का पूर्ण रूपेण कंट्रोल है, जिसे भारत में आप गोदी मीडिया कहते हैं ना, ठीक उसी तरीके से पश्चिमी देशों की में जो है, जो भी मीडिया संस्थान है वो सब यहूदियों के प्रभाव में दिखाई पड़ते हैं। सही खबरें आप तक पहुंचने नहीं देते। इस वजह से हमने ऑल्टरनेट साइट्स को ढूंढा है, चाहे वो फिर टाइम्स ऑफ इजराइल हो या फिर ऐसे टेलीग्राम्स के ग्रुप्स हों या सोशल मीडिया पर चाहे ईरान ऑब्जर्वर हो, आरटी उर्दू हो, रसिया न्यूज हो, ऐसे तमाम वेबसाइट्स हैं या फिर उनके पोर्टल हैं, ट्विटर हैंडल हैं, जहां पर इंफॉर्मेशन आते हैं। उसी के आधार पर खबर रिसर्च करने के बाद, ढूंढने के बाद हम आप तक रखते हैं। क्योंकि हमारा परिवार बहत्तर लाख लोगों का परिवार है, तो ऐसे लोग बिना विश्वास के हमारे साथ तो नहीं जुड़ सकते हैं। उनके प्रति हमारा जो विश्वास है या फिर वो जो हम पर यकीन करते हैं, एक संबंध है, तभी हम इतनी खबरें आप तक पहुंचा पाते हैं। आप यकीन मानिए, कोई भी खबर फर्जी नहीं होती है। अभी भी जो हम खबर बता रहे हैं यह सच है। इसको लेकर कई जगह आप खबरें ढूंढ भी सकते हैं। हम तो वीडियो में अक्सर उस ट्विटर हैंडल का भी जिक्र करते हैं कि आप इस जगह खबर देख सकते हैं, लेकिन फिर भी लोगों के मन में अगर शंका है कि Live Tv फर्जी खबर दिखाता है तो आप उसे थोरोली चेक कर सकते हैं, फैक्ट चेक कर सकते हैं। वाकई में हमास मुंह तोड़ जवाब देता है।
ऐसा नहीं है कि इजराइल हमला करता है तो हमास दुबक जाता है या सरेंडर कर चुका है या इतना कमजोर है, ऐसी बात नहीं। हमले जवाबी कार्रवाई होती है, पड़ोसी देश भी इनका साथ दे रहे हैं। तो अब आइए द मुस्लिम के ट्विटर हैंडल पर आपको दिखाते हैं वो विजुअल जिसकी चर्चा अभी हम खबर की शुरुआत में कर रहे थे और जिससे जुड़ी यह खबर भी है। इसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि लाल सागर में एक जहाज जल रहा है, धुएं के गुबार उठ रहे हैं। यह विजुअल बयान करता है कि इजरायलियों को कितना बड़ा नुकसान हुआ है। हालांकि इस संबंध में हमने खबरें और तलाशी, रिसर्च की तो पता चला कि सिर्फ इजरायली जहाज को ही नहीं, अमेरिकी जहाज को भी यमन ने निशाना बनाया है। हालांकि उन्होंने इस बात को स्वीकार नहीं किया है। लेकिन द मुस्लिम ने इस वीडियो को शेयर करते हुए क्या लिखा है, जरा देखिए। Yemen bombed the Israeli cargo ship Unity Explorer. American military ships and other Western bases came to Djibouti trying to rescue the Israeli cargo ship Unity Explorer, which has now sunk in the Red Sea. इनका कहना यह है, जो द मुस्लिम का कहना है कि यमन ने बम बरसाए या फिर मिसाइल दागे इजराइल कार्गो शिप पर, जिसका नाम है यूनिटी एक्सप्लोरर, और इस जहाज को बर्बाद होने से बचाने के लिए अमेरिकी मिलिट्री शिप भी वहां पहुंची और जो पश्चिमी बेसेज कैंप के पास भी कुछ लोग आए, लेकिन इसे बचाया नहीं जा सका। यह लाल सागर में, रेड सी में फाइनली डूब गया है। तो इजरायलियों को जोरदार झटका इस संबंध में तो लगा ही लगा है। इसको लेकर एक दो ट्वीट और हैं, वो ट्वीट भी हम आपको दिखाते हैं, फिर वो रिपोर्ट दिखाएंगे जो टीवी नाइन भारतवर्ष ने प्रकाशित किए हैं। यहां पर बताया जा रहा है, यह हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट है, विजुअल देखिए, लोग पहुंचे थे उस जहाज को बचाने के लिए लेकिन बचा नहीं सके। और इसके बारे में वही बातें हैं कि रेड सी में रॉकेट अटैक किया गया इजराइल से जुड़े हुए एक शिप पर, और वहां पर आप देख सकते हैं कि गाजा में युद्ध तो चल ही रहा है, लेकिन यहां पर लिखा भी गया है एडवोकेट कासिफ कामरान खान के द्वारा breaking update, rocket attack on Israeli linked ship in Red Sea area amid war in Gaza. यानी कि हमला तो हुआ है। अब हिंदुस्तान टाइम्स ने भी इस मामले में रिपोर्ट कर रखा है, तो समझिए ये खबर झूठ नहीं होगी, आपको यकीन करना पड़ेगा। Live Tv का परिवार बहत्तर लाख लोगों का परिवार है, उन्हें भरोसा है कि हम सही खबर दिखाते हैं। आप यकीन कीजिए, खबरें यहां पर कोई गलत नहीं जाएंगी। तो ये देखा आपने, चलिए इस पे एक डिटेल रिपोर्ट भी दिखा देते हैं। यह रिपोर्ट टीवी नाइन भारतवर्ष पर आए हैं। इसमें भी बताया गया है कि कैसे इजराइल हमास की जंग में अब यमन कूदा है और इजरायली जहाज को निशाना बनाया है। टीवी नाइन ने हेडलाइन में लिखा है, इजराइल हमास जंग के बीच लाल सागर में एक अमेरिकी वॉरशिप और कमर्शियल जहाजों पर हमला।
क्या कुछ जानकारी डिटेल में देखते हैं, क्योंकि यह खबर अपने आप में बहुत बड़ी है कि आपने एक बड़े जहाज को टारगेट किया है। इससे इजराइल को बड़ा नुकसान तो हुआ ही होगा, लेकिन वो नुकसान बेहद कम है जो इजराइल गजा पट्टी में कर देता है, क्योंकि गजा में वो मासूमों को, निर्दोषों को, बेगुनाहों को मारता है, जो कि युद्ध नियमों के खिलाफ भी है। हमास से या नहीं भिड़ पाते, जब भी भिड़ने आए हैं ग्राउंड ऑपरेशन के जरिए वो मुंह की खाए हैं। यहां पर लिखा हुआ है, अमेरिकी वॉरशिप और कई वाणिज्यिक कमर्शियल जहाजों पर लाल सागर में रविवार को हमले किए गए। अमेरिकी रक्षा मंत्रालय के मुख्यालय पेंटागन ने यह जानकारी दी। यमन के हूती विद्रोहियों ने दो जहाजों पर हमले का दावा किया, जिन्हें उसने इजराइल से संबंधित बताया। हालांकि विद्रोहियों ने अमेरिकी नौसेना के जहाज को निशाना बनाने की बात स्वीकार नहीं की है। तो आप समझिए कि हमले तो हुए हैं और इजराइल के जहाज पर हुए हैं, यह यमन के हूती विद्रोही मानते हैं, लेकिन वो ये नहीं मान रहे कि उन्होंने अमेरिकी जहाजों पर भी हमला किया है। यहां लिखा गया है कि यह हमला पश्चिम एशिया में इजराइल हमास युद्ध से जुड़े समुद्री हमलों की श्रृंखला में बड़ी वृद्धि होने को दर्शाता है। पेंटागन ने कहा कि हम यूएसएस कार्नी और लाल सागर में कमर्शियल जहाजों पर हमलों की खबर से अवगत हैं और जैसे ही विस्तृत जानकारी उपलब्ध होगी हम प्रदान करेंगे। और यहां पर कब हमला हुआ था, किस तरीके से हमला हुआ था, जरा देखिए। इसको लेकर भी टीवी नाइन भारतवर्ष ने जानकारी दी है कि यमन के हूती विद्रोहियों द्वारा लाल सागर में जहाजों पर हमले किए जा रहे हैं। विद्रोही इजराइल को निशाना बनाकर ड्रोन और मिसाइल भी दाग रहे हैं। एक अमेरिकी अधिकारी ने बताया कि हमला यमन के साना में रविवार सुबह लगभग 10 बजे शुरू हुआ और 5 घंटे चला। बताइए कि यह हमला लगातार किया जा रहा है। इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू क्या अभी भी युद्ध ही चाहते हैं और कब तक जंग लड़ते रहेंगे? जंग आपके रिसोर्स को खत्म कर देगा, इंसानियत को खत्म कर देगा, मानवता बर्बाद हो जाएगी और उसके बाद उसे संवारने में ना जाने कितने साल लग जाएंगे। युद्ध समाधान नहीं है, उनका अधिकार देना ही सबसे बड़ा सॉल्यूशन होगा। आप फिलिस्तीन को बचाइए, फिर फिलिस्तीन की मांग को स्वीकार कीजिए और गजावासियों को चैन की सांस भी लेने दीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।